नमस्कार दोस्तों, मैं गणेश रामाती स्वागत करता हूं आपका Competition Community में। दोस्तों, जैसा कि अभी आपको पता है कि CGPSC Prelims का एग्जाम हो चुका है और इस एग्जाम के बाद जिनका अच्छा नंबर आ रहा है, जो ये सोच रहे हैं कि उनका प्री क्वालिफाई होगा, अब वो मेंस की तैयारी करना प्रारंभ कर रहे हैं। तो मेंस के बारे में सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ ये हो जाता है कि मेंस को कैसा लिखा जाए, मतलब मेंस में हम उत्तर को किस प्रकार से हम लिखें जिससे हमको ज़्यादा से ज़्यादा नंबर आए। और उसी के लिए ठीक Competition Community ने एक प्रयास किया है कि अच्छा उत्तर कैसे लिखा जा सकता है, और उसी सीरीज़ में आज मैं लेके आया हूं समाजशास्त्र के बारे में। तो समाजशास्त्र के बारे में सबसे पहले ये बता दूं कि समाजशास्त्र जो है एक अवधारणा से संबंधित चीज़ें हैं, यानी एक अवधारणा संबंधित विज्ञान है। अर्थात इससे संबंधित जितने भी टॉपिक हैं वो या तो आपको सामान्य रूप से आपको नॉलेज ऑलरेडी होगा, जैसे परिवार हो गया, विवाह हो गया, नातेदारी हो गया, सामाजिक परिवर्तन हो गया, सामाजिक अनुसंधान हो गया, सामाजिक नियंत्रण हो गया, जाति व्यवस्था, वर्ण व्यवस्था, इन सभी के बारे में आप सामान्य जानकारी रखते हैं। अब बात आ जाती है क्या वो सामान्य जानकारी काफ़ी है? जी नहीं, सामान्य जानकारी हमको नहीं चाहिए, हमको चाहिए टेक्निकल जानकारी, अर्थात समाजशास्त्र में उसको किस प्रकार से परिभाषित किया है उसको हमको जानना है। तो ये चीज़ें आप कंटेंट के माध्यम से जान सकते हैं। ठीक, जब आप समाजशास्त्र से संबंधित अवधारणाओं को पढ़ेंगे तो आपको मैं एक सलाह दे रहा हूं कि उसके अवधारणाओं को पढ़ने के साथ उसके जो की पॉइंट है उसको पॉइंट के रूप में आप डिनोट करके रखें, ताकि आपको एग्जाम के समय में वो जो पॉइंट है, की पॉइंट, वो याद आए, नंबर वहीं से मिलेगा दोस्तों। तो ठीक है, ठीक, अब हम आगे बढ़ते हैं समाजशास्त्र के बारे में। तो एक प्रश्न हमने यहां पर लिया है जो विगत वर्ष का प्रश्न है, इस प्रश्न को हम चर्चा करते हैं। अब हम देखते हैं कि इस प्रश्न को कैसे लिखा जाना चाहिए। ठीक है, तो सबसे पहले लिखा जाने के लिए एक चीज और मैं आपको बता दूं, समस्या कहां पर आती है। समस्या यहां पर नहीं आती कि जो भी अभ्यर्थी 1000 अभ्यर्थी बैठे हैं उनको ये टॉपिक आता है या नहीं, या उनको समाजशास्त्र आता है या नहीं, सबको आता है, सब ने पढ़ के गया है। ठीक है, फर्क इतना रहता है कि जो राइटिंग स्किल होता है वो थोड़ा सा डिफरेंस रहता है। नॉलेज लेवल लगभग सबका बराबर होता है, अगर उनसे ओरली पूछा जाए तो सब अच्छे से बताएंगे। जहां तक बात आती है लेखन की, तो यहां पर फर्क पड़ जाता है। जिन्होंने लिख लिख के अभ्यास किया है उनका जो लेखन शैली है वो निश्चित रूप से उन अभ्यर्थियों से अच्छा रहेगा जिन्होंने लिख के अभ्यास नहीं किया है। तो ध्यान रखिएगा, ठीक है, मेंस के लिए आपको लिखना जरूरी है, बार बार लिखें। ठीक है, एक ही क्वेश्चन को आप लिखें, खुद उसको चेक करें, उसके बाद खुद उसमें क्या सुधार किया जा सकता है, इस प्रकार का पद्धति को आप अपनाते हुए, इस पैटर्न को फॉलो करते हुए जितने भी पेपर हैं सबको लिखिए आप, समझे। लिखने का नंबर होता है, मिलता है, जानकारी का नंबर नहीं होता है। एक्चुअली में एक्चुअली में जो हम जानते हैं उस चीज़ को हम सही तरीके से डिलीवर कर पा रहे हैं कि नहीं कर पा रहे हैं, ये भी तो मैटर रखता है ना। ठीक है, तो डिलीवरी तो सही है, लेकिन लेखन शैली भी जरूरी है, ध्यान रखिएगा। नॉलेज, नॉलेज के बाद जो एक्सप्रेशन है, राइटिंग के माध्यम से, और उस एक्सप्रेशन में भी आपका क्या होना चाहिए, एक फ्लो होना चाहिए, तीतर बितर नहीं होना चाहिए। जानकारी आपने सारा सारा चीज़ डाल दिया, लेकिन सर के जगह पैर डाल दिया, पैर के जगह हाथ डाल दिया, ऐसा नहीं होना चाहिए। तो ये कब सुधरेगा? ये सुधरेगा जब आप बार बार खुद अभ्यास करें, सेल्फ इवेल्युएशन कर सकते हैं। अगर सेल्फ इवेल्युएशन शुरू में नहीं कर पाते हैं तो आप फैकल्टी से, टीचर से, अपने सीनियर की मदद ले सकते हैं, ठीक है, जिन्होंने इस प्रकार के मेंस के एग्जाम को दिया है। तो बड़ा प्रैक्टिकल चीज़ें हैं, इसमें आपको प्रैक्टिकल होके चलना ही पड़ेगा। एक क्वेश्चन यहाँ पर है, वस्तुनिष्ठता से आप क्या समझते हैं? सामाजिक अनुसंधान में वस्तुनिष्ठता की समस्या को स्पष्ट कीजिए। देखिएगा, जब कभी भी आप, ये सलाह तो प्रीलिम्स में भी दिया जाता है, मेंस में भी दिया जाता है, कि जब आप पढ़ें क्वेश्चन को तो पेंसिल से ठीक चीज़ों को थोड़ा सा अंडरलाइन कर लें, ठीक, कि प्रश्न का डिमांड क्या है। जैसे कि मेंस में, प्रीलिम्स में होता है ना, है या नहीं है, फंस जाते हैं वहां पर लोग। अभी भी इस बार भी नहीं है वाले बहुत सारे ऑप्शन आए थे जिसके चक्कर में कुछ नहीं है वाला को ऑप्शन को टिक लगा के आ गया, ठीक है। तो इस प्रकार का मेंस में तो बचे, क्यों? क्योंकि मेंस से बड़ा नंबर का रहता है, अगर आप यहाँ पर लिख देते हैं तो मिटाया नहीं जा सकता है, ठीक। कोई सप्लीमेंट्री पेपर का यहाँ पर होता ही नहीं है, आपको सबको पता है। यहाँ पर आपको एक निश्चित जगह दिया जाता है और उस निश्चित जगह में आपको उत्तर को लिखना है। अब देखिएगा, ठीक, जैसे कि मैं यहाँ पर अंडरलाइन करता हूँ, वस्तुनिष्ठता से आप क्या समझते हैं, अर्थात मुझको यहाँ पर वस्तुनिष्ठता का डिफिनेशन देना है, ठीक है। इसका सेकेंड पार्ट है, सामाजिक अनुसंधान में वस्तुनिष्ठता की समस्या को स्पष्ट कीजिए, अंडरलाइन कीजिए समस्या को, ठीक है। यहां पर हम अगर बात करें what do you understand by objectivity, हमको ऑब्जेक्टिविटी को डिफाइन करना है। Explain the problem of objectivity, ठीक, ऑब्जेक्टिविटी को लाने में क्या क्या समस्या है उसके बारे में हमको यहां पर चर्चा करना है सेकेंड पार्ट में, ठीक है। तो पहला पार्ट को हम समझते हैं, ठीक। तो पहला पार्ट क्या है, ऑब्जेक्टिविटी, इस चीज को देख लेते हैं, ठीक है। वस्तुनिष्ठता किसको कहते हैं, वस्तुनिष्ठता किसको कहते हैं, ठीक, ध्यान रखिएगा। वस्तुनिष्ठता का तात्पर्य होता है कि हम सामाजिक तथ्यों का अध्ययन, जैसे कि समाज का अध्ययन हो गया, परिवार का अध्ययन हो गया, जनजाति का अध्ययन हो गया, जनजातियों की कल्चर का अध्ययन हो गया, इसको उसी के सापेक्ष अध्ययन किया जाए। उसी के सापेक्ष का मतलब जो वस्तु जैसी है, जो घटना जैसी है, जो सामाजिक घटना जिस प्रकार से घटित हो रही है समाज में, उसका उसी के परिप्रेक्ष्य में वास्तविक अध्ययन करना ही वस्तुनिष्ठ अध्ययन है। इसमें हम अपने मन की बातों को नहीं लिखते हैं, हमको क्या अच्छा लग रहा है वो हम नहीं लिखते हैं। इसमें हमारे जो सांस्कृतिक चीजें हैं, ठीक, जो अब तक हमने समाजीकरण में सीखा है, ठीक, उस चीज को हावी होने नहीं देना चाहते हैं या नहीं होना चाहिए, ठीक है। ऑब्जेक्टिविटी चीज जो है ये साइंस की देन है, ध्यान रखिएगा। ये इस प्रकार का स्टडी जो है साइंस में किया जाता है। देखिए, जैसे किसी को बुखार है तो बुखार का जो है हम किस प्रकार से वर्डिक्ट करते हैं, हम यहाँ पर ऐसे बैठ के दूर से नहीं देखते हैं कि हाँ भाई इसको क्या है, इसको बुखार है या नहीं है, कितना डिग्री है, तो हमको उसको क्या करना पड़ता है, चेक करना पड़ता है। थर्मामीटर देते हैं, थर्मामीटर के माध्यम से पता चलता है बुखार है, ठीक है। उसके कैरेक्टरिस्टिक्स यानी कि उसके बुखार के लक्षण के आधार पर हम उसका टेस्ट करवाते हैं, ब्लड टेस्ट कराते हैं। ब्लड टेस्ट से पता चलेगा कि इसको मलेरिया है कि टाइफाइड है। कहने का मतलब उसको जो बीमारी है उसको हमने अनुमान नहीं लगाया है, अपने हिसाब से नहीं सोचा है, उसको हमने एक वस्तुनिष्ठ तरीके से समझा है, ठीक। रिपोर्ट में आ चुका है कि उसके ब्लड के अंदर में, ठीक है, आपके मलेरिया के पैरासाइट, पैरासाइट पाए गए हैं या टाइफाइड के पैरासाइट पाए गए हैं। तो इस आधार पर हम ये निर्धारित करते हैं कि उस व्यक्ति को मलेरिया है या टाइफाइड है। इसी को वस्तुनिष्ठ अध्ययन क्या कहा जाता है। इसमें हमने अपना दिमाग नहीं लगाया, रिपोर्ट में जो जैसा था उसको हमने एज इट इज अप्लाई कर लिया है। इसी प्रकार वस्तुनिष्ठता का तात्पर्य होता है समाज में जो घटना चल रही है, ठीक है, जो घटनाएं हो रही है उसको उसी रूप में अध्ययन करना ही वस्तुनिष्ठ अध्ययन है, अर्थात सत्य अध्ययन करना है। इसी को अगर इंग्लिश में मैं बोलूं, ऑब्जेक्टिविटी इज आपका स्टेट ऑफ माइंड। ध्यान रखिएगा, ऑब्जेक्टिविटी क्या है, एक आपका स्टेट ऑफ माइंड है in which the social scientist remain objective, just unbiased. ध्यान रखिएगा, नॉट इन्फ्लुएंस्ड बाय इमोशंस, ठीक है, पर्सनल जो अटैचमेंट है, ठीक है, या मैं ये कहूं कि जो प्रेफरेंसेस हैं इससे कोई भी अटैचमेंट नहीं होना चाहिए, ठीक है। तो पर्सनल चीजों को नहीं लाना है, किसमें नहीं लाना है, ऑब्जेक्टिव स्टडी में नहीं लाना है। यहां तक तो आपको समझ में आ गया होगा। अब मैं आपको एक सीधा सा परिभाषा बता देता हूं। वस्तुनिष्ठ अध्ययन उस अध्ययन को कहते हैं जिसमें जो सामाजिक घटनाएं हैं, ठीक, जिस रूप में घटित हो रही है, जिस स्थान पे घटित हो रही है, जिस स्वरूप में घटित हो रही है, उसका उसी के अनुरूप अध्ययन करना ही वस्तुनिष्ठ अध्ययन है। इसमें हम अपने मन के विचारों को, अपनी अच्छा मतलब ये घटना अच्छा है या बुरा है, इस चीज़ को हम ध्यान नहीं देते हैं। जो चीज़ जिस रूप में घटित हो रही है उसको उसी रूप में हम स्टडी करते हैं, ठीक, वहाँ से फैक्ट कलेक्ट करते हैं, ठीक, उसको हम मैनिपुलेट करते हैं और उसके एक सिद्धांत के रूप में प्रतिपादित करते हैं। इसी चीज़ को कहा गया है वस्तुनिष्ठ अध्ययन। अब हम आ जाते हैं, ठीक है, सेकंड पार्ट में, ठीक है, सामाजिक अनुसंधान में वस्तुनिष्ठता की समस्या। तो समस्या का मतलब क्या है, अब मैं आपको बता दूं कि ये जो वस्तुनिष्ठता की जिसकी बात कर रहा हूं कि भाई हमको अपने मन के चीजों को नहीं लाने देना है, ठीक है, तो इस चीज में समस्या होती है, मतलब कहीं ना कहीं हमारे मन की चीजें आ जाती है, ठीक है, मतलब कि हम साइंटिफिक तरीके से स्टडी नहीं कर पाते, कहीं ना कहीं हम बायस्ड हो जाते हैं। तो उसी को हमको समझाना है या लिखना है कि सामाजिक अनुसंधान में वस्तुनिष्ठता की समस्या को स्पष्ट कीजिए, किस प्रकार से हम वस्तुनिष्ठता मतलब वस्तुनिष्ठ अध्ययन करने में ठीक अक्षम हो जाते हैं या पूर्ण तरीके से वस्तुनिष्ठ अध्ययन नहीं कर पाते हैं। क्लियर है? चलिए अब हम इन बातों को चर्चा कर लेते हैं, इन बातों पे चर्चा कर लेते हैं कि किन किन कारकों से, ठीक है, हम वस्तुनिष्ठ अध्ययन नहीं कर पाते हैं। समस्याओं पे, ध्यान रखिएगा। अब मैं कुछ पॉइंट्स पे इन चीज़ों को डिनोट करूंगा, ठीक, जो रहेंगे सामाजिक अनुसंधान में वस्तुनिष्ठता की समस्या के ऊपर। चलिए अब हम देख लेते हैं कि क्या-क्या समस्याएं आती है। तो मैं यहाँ पर आपको यहाँ पर पॉइंट के माध्यम से बता रहा हूँ, ध्यान रखिएगा। ये आपका, ठीक है, एक पैराग्राफ में आपने इसको लिख दिया, इसके बाद ज़्यादा नहीं लिखना है, इसका महत्व नहीं लिखना है, इसके गुण नहीं लिखना है, इसको दोष नहीं लिखना है। जो क्वेश्चन का डिमांड है समझाइए, हाँ तो समझा दीजिए बस, महत्व मत लिखने चालू कर दीजिए, गुण मत लिखने चालू कर दीजिए, आपको क्या आता है वो नहीं लिखना है, ठीक है। जो क्वेश्चन का डिमांड है उसको लिखना है। क्वेश्चन का डिमांड क्या था कि वस्तुनिष्ठता से आप क्या समझते हैं, आपने डिफाइन कर दिया, ठीक, क्या समझते हैं। देन आफ्टर हमको जाना है सेकंड पार्ट में, ठीक, जो इसकी समस्या से संबंधित है, ठीक है। आप इस चीज को पहला वाला पार्ट को पैराग्राफ में लिख सकते हैं, सेकंड वाले पार्ट को पॉइंट में लिख सकते हैं। लोग पूछते हैं ना सर पैराग्राफ में लिखना चाहिए या पॉइंट में, तो भाई आप इसको मिश्रित लिखिए, जो डिफिनेशन वाली चीज़ें हैं उसको आप पैराग्राफ में लिखिए। उसके बाद जहां पर आपको लगता है कि one point one two three ऐसा पॉइंट दिया जा सकता है तो वहां पर आप वन टू थ्री पॉइंट करके जा सकते हैं। क्यों? इससे होता क्या है कि जो एग्जामिनर है उसको जो तथ्य है, ठीक है, एक सीक्वेंस में मिल जाए। जैसे आपने इस पर पांच बिंदु लिखे हैं तो उसको पता चल जाएगा कि सामने वाले ने इस पर पांच अलग अलग प्रकार के फैक्ट दिए हैं, और वो पिन पॉइंट मेथड हो जाता है। पिन पॉइंट का मतलब वो स्ट्राइक करता है एग्जामिनर का माइंड में, ठीक है। अगर हम उसको पैराग्राफ में लिख दें तो पहला वाला और दूसरा वाला और तीसरा वाला जो है एक ही पैराग्राफ में रहेगा, तो वो आकलन नहीं कर पाते हैं कि इसमें आठ या पाँच या छः कितने प्रकार के तथ्य दिए गए हैं, ठीक है। अगर उसको पॉइंट में लिखें तो ज़्यादा बेहतर होता है, किस में, जहां पर इस प्रकार की चीज़ें संभव है, ठीक है। और ये आपके बुद्धि पर निर्भर है कि उसको आपको जानना है कि यहाँ पर हम पॉइंट बना सकते हैं, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं, ठीक है। मैं यहाँ पर इसका पहला पॉइंट देता हूं, क्या देता हूं, भावनात्मक प्रवृत्तियों का प्रभाव। ध्यान रखिएगा, भावनात्मक प्रवृत्तियों का प्रभाव, प्रवृत्तियों का प्रभाव, इसका मतलब क्या हो जाएगा, इफेक्ट ऑफ इमोशनल एटीट्यूड, या क्या कहूं, ठीक है, बिल्कुल emotional attitude, effect of, effect of emotional attitude, ठीक, ये पहला बिंदु है। अब हमको इसको डील करना है, भावनात्मक प्रवृत्तियों का प्रभाव। अब देखिए, हम ठहरे व्यक्ति, आम आदमी, आम आदमी की बात कर रहे हैं ना। इवन इस प्रकार का जो स्टडी है वो सोशल साइंस से रिलेटेड जो स्कॉलर्स होते हैं वो करते हैं, मतलब विद्वान लोग करते हैं। और विद्वानों से ये अपेक्षा ये की जाती है, उनको ऐसा प्रशिक्षण प्राप्त होता है कि वो अनबायस्ड तरीके से स्टडी करें। लेकिन बहुत बार ऐसा भी होता है कि हम अनबायस्ड नहीं रह सकते, ऐसी सिचुएशन ही आ जाती है, ठीक है, क्योंकि हम जिस संस्कृति में पले बढ़े हैं, बचपन से जिस प्रकार से हमारा समाजीकरण हुआ है, हम जिस प्रकार के परिवेश में पले बढ़े हैं, ठीक, ये सारी चीज़ें हमारे अंदर हैं, ठीक है, और अचानक से हम उसमें आमूलचूल परिवर्तन नहीं कर सकते, इसलिए हमारी विचारधाराएं, हमारी मान्यताएं इस प्रकार के स्टडी में सामने आ जाती है। तो ये एक समस्या है ना भाई, ठीक है। भावनात्मक प्रवृत्तियों का प्रभाव, अर्थात हम किसी भी सामाजिक तथ्य का अध्ययन करते हैं, ठीक है, समाज में होने वाले बुराइयों का अध्ययन करते हैं, जैसे कि मद्यपान का अध्ययन करते हैं, ठीक है, महिलाओं से संबंधित, जैसे महिलाओं की स्थिति, ठीक, महिलाओं की वर्तमान स्थिति, उससे संबंधित अध्ययन कर रहे हैं, ठीक है, अपराध का अध्ययन कर रहे हैं, ठीक है, परिवार के विघटन का अध्ययन कर रहे हैं, तो इसमें हमारी मान्यता आ जाती है, हमारे मूल्य आ जाते हैं, ठीक है। लेकिन इस प्रकार की मान्यता और मूल्य जो है नहीं आना चाहिए, तभी तो हम यथार्थ तथ्य को इंगित कर सकते हैं। तो ये आ जाता है भावनात्मक प्रवृत्तियों का प्रभाव। दूसरा चीज यह है, ठीक है, असत्य प्रतिमान, ध्यान रखिएगा। दूसरा चीज है आपका असत्य, असत्य प्रतिमान। इसमें होता क्या है, असत्य प्रतिमान का मतलब है, ठीक है, हम कभी-कभी क्या करते हैं, ठीक है, चीज़ों को गलत प्रेडिक्ट कर देते हैं, ठीक, क्या करते हैं, चीज़ों को गलत प्रेडिक्ट कर देते हैं, ठीक है, अपनी गलती होती है। ये एक प्रकार की सीधी सीधी बात है कि जो व्यक्ति है वो स्टडी करने वाला ही पूरी तरीके से गलत चीज़ों को डिनोट कर देता है, तो ये होता है, ठीक है। अर्थात अनुसंधानकर्ता से भी गलत हो, गलती होने के चांसेस पाए जाते हैं। अनुसंधानकर्ता जो है, ठीक है, ये गलत तथ्यों को एकत्र कर लेता है, इसी को हम असत्य प्रतिमान कहते हैं, ठीक है। तीसरा है, ध्यान रखिएगा, सामान्य ज्ञान का प्रभाव, सामान्य ज्ञान का प्रभाव। अब मैं आपको बता दूं इन्फ्लुएंस ऑफ जनरल नॉलेज, ठीक है, जो जनरल नॉलेज है, सामान्यतः देखिए यहां पर एक विद्वान आते हैं गुडे एवं हार्ट, तो हार्ट महोदय ने कहा है कि इस समस्या, मतलब इस अध्ययन में, यानी कि सामाजिक अध्ययन में, ठीक है, अक्सर लोग ये करते हैं, यानी स्कॉलर्स ये करते हैं कि उनका जो सामान्य जो ज्ञान है, ठीक है, वो उसके अंतर्गत आते हुए ठीक चीज़ों का अध्ययन करते हैं, जबकि वो सामने वाला क्या चीज़ है, जो सामाजिक घटना हो रहा है वो तो विशिष्ट है। अब विशिष्ट चीज़ का आप अध्ययन जो है सामान्य ज्ञान के आधार पर कैसे कर सकते हैं, ठीक है। मान लीजिए, ठीक है, कोई न्यूक्लियर चीज़ें चल रही है, अब हम ठहरे हैं जो न्यूक्लियर चीज़ों को जान नहीं रहे हैं, ठीक है, तो हम न्यूक्लियर चीज़ों के बारे में कैसे बता सकते हैं, नहीं बता सकते ना। तो यहाँ पर उन व्यक्तियों का होना जरूरी है जो उस प्रकार से ज्ञान जिनको अर्जित है या जो इस प्रकार के ज्ञान को जानते हैं, इस प्रकार के प्रशिक्षित हैं, वही व्यक्ति अगर अध्ययन करे तो ज़्यादा बेहतर होगा। फिर भी अगर प्रशिक्षित व्यक्ति हैं तो फिर भी कहीं ना कहीं उनमें सामान्य ज्ञान जो वो प्रभावी हो जाता है, ठीक है। तो ये एक प्रकार की समस्या है, ध्यान रखिएगा। साइंटिस्ट मतलब समाजशास्त्री भी कभी-कभी इस प्रकार की गलती कर देते हैं, ठीक है। तो अगला पॉइंट मैं बता देता हूं, अगला पॉइंट है सजातीयतावाद, ध्यान रखिएगा, सजातीयता वाद, इसको कहते हैं हम इथनोसेंट्रिज्म। इथनोसेंट्रिज्म देखिए ये एक बहुत अच्छा कंसेप्ट है, इसको इंडिविजुअली भी यूपीएससी में कई बार पूछा गया है, ठीक है। What is mean by ethnocentrism, ध्यान रखिएगा, इथनोसेंट्रिज्म, सजातीयतावाद क्या है? तो सजातीयतावाद का तात्पर्य यह है कि कोई भी व्यक्ति जो केवल अपनी संस्कृति को, अपने सामाजिक मूल्यों को अच्छा समझता है, ठीक है, दूसरे जो संस्कृति है, दूसरे जो समाज है, उसके मूल्यों को बुरा समझता है, इसी को हम कहते हैं सजातीयतावाद, इथनोसेंट्रिज्म। अर्थात अपनी संस्कृति को ही अच्छा समझना ही सजातीयतावाद है। अगर इस प्रकार के चीज़ों से हम प्रभावित हैं तो हम कैसे जनजाति समाज का अध्ययन करेंगे? ठीक, बायस्ड हो जाएंगे ना। तो सीधी सी बात है, अगर मतलब ये प्रॉब्लम आता है, ठीक है, लोग जो है अपनी संस्कृति को अच्छा समझते हैं, अपने प्रतिमानों को अच्छा समझते हैं, अपने लाइफ स्टाइल को अच्छा समझते हैं, अपने खान पान के तरीकों को, अपने रहन सहन के तरीकों को अच्छा समझते हैं, ठीक है, अपने स्वागत करने के ढंग को अच्छा समझते हैं, ठीक है। तो अगर आप जनजाति समाज में इस प्रकार के अध्ययन करने जाएंगे तो सारा चीज तितर बितर हो जाएगा। कहने का मतलब वहां पर आप जो है अपने मूल्यों के हिसाब से ठीक जस्टिस करोगे तो दिक्कत हो जाएगा। तो वहां पर हमको उसी के हिसाब से हमको स्टडी करना है, ठीक है। तो ये समस्या है। तो मैंने यहाँ पर चार बिंदु बताए हैं, ठीक है। ये चार बिंदु इस प्रकार से आप इंगित कर सकते हैं और दो दो लाइन कम से कम सबको, ठीक है, क्या कर सकते हैं, डिफाइन कर सकते हैं, ठीक है। मैं आपको एक उदाहरण देना चाहूंगा, ठीक है, वस्तुनिष्ठता से संबंधित चीजों के बारे में एक उदाहरण है, ठीक, ध्यान रखिएगा, अच्छा उदाहरण है ये। मसाई जनजाति, नाम आपने सुना होगा, मसाई जनजाति जो कि केन्या और नाइजीरिया में पाई जाती है। मसाई जनजाति में, ठीक है, जो ऐसी जनजाति है वो जिनमें स्वागत करने का जो ढंग है हमारे और आपके स्वागत करने के ढंग से बहुत अलग है। हम अपने बड़ों का स्वागत या जो अभिवादन करते हैं पैर छू के करते हैं, अपने साथ जो रहते हैं उनको, उनके साथ हम हाथ मिलाते हैं, हाथ जोड़ते हैं, नमस्कार कहते हैं, ठीक है। लेकिन ये जो मसाई जनजाति है यहाँ पर स्वागत करने का ढंग ही अलग है। यहाँ पर थूक के स्वागत करते हैं, थोड़ा मोड़ा थूक कम हो गया तो नाराज हो जाएंगे, मोला ठीक से इज्जत नहीं दे, मतलब ठीक। मसाई जनजाति में थूकते हैं लेकिन मुंह पे नहीं थूकते हैं, ध्यान रखिएगा, थूकते हैं हाथ पे, ठीक है। मतलब जैसे हाथ मिलाते हैं तो पहले आप हाथ में थूकोगे, मैं भी आपके हाथ में थूकूंगा, उसके बाद फेविकोल का जोड़ है कभी छूटेगा नहीं, यानी दोनों फिर मिलाते हैं, हाथ मिलाते हैं इस प्रकार से, ध्यान रखिएगा, ठीक है, हाथ मिलाते हैं। तो ये चीज है, ठीक। अब आप उस जगह में गए हो, मसाई जनजाति का अध्ययन कर रहे हो, अब आप हाथ बढ़ा रहे हो, हाथ मिलाने, वो थूक दिया आपके हाथ में, अब लो हो गया ना, ठीक है, सजातीयतावाद आ गया, आपका सामान गया, मतलब दिक्कत हो जाएगा ना, आप अपनी संस्कृति से जज कर रहे हो। उनमें इस जनजाति में थूक जो है, ठीक, बहुत अच्छी चीज मानी जाती है। जब कोई नवजात शिशु पैदा होता है तो सबसे पहले उसके ऊपर थूक देते हैं, ध्यान रखिएगा, क्यों? क्योंकि उस पर बुरी साय जो साया है वो उसका प्रभाव ना हो, ठीक है। तो इस प्रकार की चीज़ उनकी मान्यता है, तो उनकी मान्यता है उनकी सामाजिक परिवेश के आधार पे, जिस जगह पे रहते हैं, ठीक है, जिस परिवेश में रहते हैं, इस प्रकार से उन्होंने अपने प्रतिमान बना के रखे हैं, ठीक। तो ये आया समझ में। तो अगर आप मसाई जनजाति का अध्ययन करने जाओगे तो दिक्कत हो जाएगा। ऐसे बहुत सारे जनजातियों से संबंधित रीति रिवाज हैं, ठीक है, जो हमारे रीति रिवाज से बहुत ही ज़्यादा अलग है। अगर हम उसको यहीं पर बैठे बैठे, सोफा में बैठे बैठे हम जज करने लगे तो बड़ा दिक्कत होगा, ठीक है। तो वस्तुनिष्ठता का मतलब होता है वैज्ञानिक अध्ययन, यानी जो चीज जैसी है उसका उसी रूप में अध्ययन करना ही वस्तुनिष्ठ अध्ययन है। और ये जो है उनके, ठीक है, मतलब वस्तुनिष्ठ अध्ययन के मार्ग में आने वाली समस्याएं हैं, ठीक। भावनात्मक प्रवृत्ति का प्रभाव, असत्य प्रतिमान, सामान्य ज्ञान का प्रभाव और सजातीयतावाद। तो उम्मीद करता हूं कि ये जो चीज़ है आपके लिए उपयोगी होगा, ठीक है। मेरा यही कहना है दोस्तों कि आप पढ़िए, कंटेंट को ज़्यादा कंटेंट में नहीं पढ़ना है। ऐसा नहीं कि आप एक ही चीज़ को चार किताबों से पढ़ रहे हैं, पढ़ते हैं, ठीक है, लोगों में ज्ञान की लालसा जाग जाती है, लेकिन आपको ये ध्यान रखना है कि हमको पीएचडी नहीं करना है। अक्सर ये देखा गया है कि मेंस के जो सिलेबस है उस सिलेबस में जो चीज़ें इंगित है, जो टॉपिक दिया गया वो एज इट इज़ आ जाता है। जब एज इट इज़ आ जाता है तो कोई भी एक सामान्य मार्केट से स्टैंडर्ड का नोट्स उठाइए, ठीक है, और उस नोट्स को बार बार स्टडी कीजिए, ठीक है। मतलब उसकी जो अवधारणा है वो आपको अच्छी तरीके से आ जाए समझ में, यानी समझ विकसित करना है। जब समझ विकसित हो जाएगा तो साइमल्टेनियसली यानी कि साथ ही साथ आपको राइटिंग का प्रैक्टिस करना है। और ये जो राइटिंग प्रैक्टिस है तो इसको आपको या तो सेल्फ आप इवेल्युएशन कर सकते हैं, स्व मूल्यांकन कर सकते हैं। जब आप स्व मूल्यांकन भी करेंगे, ठीक है, तब भी ध्यान रखिएगा आप बहुत सारी गलतियां खुद खोज लेंगे, आपको खुद लगेगा कि इससे बेहतर आप आंसर लिख सकते हैं। जब उसी प्रश्न के आंसर को आप दूसरी बार लिखेंगे तो और बेहतर तरीके से लिखेंगे। तो इस प्रकार से लिख लिख कर ध्यान रखिएगा आप अपने आंसर के लेवल को बढ़ा सकते हैं और इसी की वजह से आपका आंसर जो है दूसरे से अच्छा रहेगा, ठीक। जो जितना अभ्यास करेगा, ठीक, वो उसी कंटेंट में, ध्यान रखिएगा सेम कंटेंट में, मान लीजिए आपका दोस्त तो सेम कंटेंट पढ़ रहा है और आप भी सेल्फ कंटेंट पढ़ रहे हो, मतलब वही कंटेंट पढ़ रहे हो, लेकिन उसने एक बार अभ्यास किया लेकिन आपने तीन बार अभ्यास किया है, तो यहाँ पर फर्क जो है एग्जाम के रिजल्ट में साफ साफ नजर आ जाएगा, ठीक है। बस यहाँ पर बस मैं इतना ही कहना चाहता हूँ, ठीक है। आपका जो मेंस का तैयारी है बहुत अच्छे से कीजिए, ठीक है। एक चरण आपका लगता है कि आपका होने वाला है तो दूसरे चरण की तैयारी बिना विलंब के कीजिए। क्यों? क्योंकि जब तक रिजल्ट आएगा तब तक अगर आप कुछ नहीं करेंगे इन बिटवीन दैट, तो जब रिजल्ट आएगा उसके बाद आपके लिए करने के लिए समय बहुत कम बचेगा। इसलिए आप ऐसे विषयों को पहले से उठा लीजिए, ठीक है, जिनको आपने जीएस में नहीं पढ़ा है, पेपर सिक्स से रिलेटेड संबंधित, पेपर सेवन से रिलेटेड जो मतलब आपके सिलेबस है उन चीज़ों को, ठीक है। तो बस मैं इस सेशन को यहीं पर कंप्लीट करता हूं। अगर आपको ये सेशन अच्छा लगा होगा तो आप कमेंट कीजिए, लाइक कीजिए, और आपको एक सूचना भी दे दे रहा हूं कि Competition Community जो है एक मार्च से इंटीग्रेटेड बैच चालू कर रही है, जहां पर सारे फैकल्टी जो है प्री और मेंस के सब्जेक्ट को डील करने वाले हैं। ये जो कोर्स है ये पंद्रह महीने का कोर्स होने वाला है, ठीक, यानी प्री और मेंस जो है उसको एक साथ तैयारी करेंगे। आजकल कुछ प्री रह नहीं गया, ठीक है। और प्री मेंस को जो अलग करके तैयारी कर रहे थे अब तक, ये जो रणनीति ये भी अब कारगर नहीं रह गई। तो इससे अच्छा है कि समय जो है उसको हम एक तरफा दे दें, यानी पंद्रह महीने तक आप मेहनत कीजिए, पंद्रह महीने के बाद अगर प्रीलिम्स होता है तो वो आपका प्रीलिम्स है, सही मायने में वो आपका प्रीलिम्स है। तो इस प्रकार की रणनीति के साथ तैयारी कीजिए, सफलता जो है निश्चित आपके हाथ लगेगी। धन्यवाद। अगले वीडियो में मैं फिर से मिलूंगा।